जय बद्री विशाल माननीय प्रधानमंत्री जी। माननीय प्रधानमंत्री जी को मेरा सादर प्रणाम। मेरा नाम डॉक्टर हिमानी वैष्णव है। मैं देवभूमि उत्तराखंड के सीमांत क्षेत्र चमोली जनपद से हूँ। माननीय प्रधानमंत्री जी को मेरा प्रश्न है, पहले सामाजिक न्याय के नाम पर तुष्टिकरण को बढ़ावा दिया गया, हमारी सरकार ने संतुष्टिकरण पर बल दिया और उनको भी पूछा जिनको किसी ने नहीं पूछा। पहले की तुलना में अब आए अंतर को हम सामान्य जन को कैसे बताएं? हार्दिक धन्यवाद।
बहुत ही सवाल बहन आपने पूछा है। कुछ लोग सिर्फ अपने दल के लिए जीते हैं, दल का ही भला करना चाहते हैं। वो ये सब इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें भ्रष्टाचार का, कमीशन का, मलाई खाने का, कटमनी का हिस्सा मिलता है। उन्होंने जो रास्ता चुना है उसमें ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती और ये रास्ता है तुष्टीकरण का, वोट बैंक का, गरीब को गरीब बनाए रखने, वंचित को वंचित बनाए रखने से ही उनकी राजनीति चलती है। तुष्टीकरण का ये रास्ता कुछ दिनों तक तो फायदा दे सकता है, लेकिन ये देश के लिए महाविनाशक होता है। ये देश के विकास को रोक देता है, देश में तबाही लाता है, देश में भेदभाव पैदा करता है, समाज में दीवार खड़ी करता है। एक तरफ इस तरह के लोग जो तुष्टीकरण करके अपने स्वार्थ के लिए छोटे छोटे कुनबे दूसरों के खिलाफ खड़े कर देते हैं, और दूसरी तरफ हम भाजपा के लोग हैं, हमारे संस्कार अलग हैं, हमारे संकल्प बड़े हैं और हमारी प्राथमिकता दल से पहले देश की है।
और हम सब ये मानते हैं कि जब देश का भला होगा तो सबका भला होगा, जब सबका भला होगा तो देश आगे बढ़ेगा। और इसलिए भाजपा ने ये तय किया है कि हमें तुष्टीकरण के रास्ते पर नहीं चलना है, वोट बैंक के रास्ते पर नहीं चलना है। हमारा रास्ता कौन सा है? हम मानते हैं कि देश का भला करने का रास्ता तुष्टीकरण नहीं है, तुष्टीकरण नहीं है, तुष्टीकरण नहीं है। सच्चा रास्ता है संतुष्टिकरण, संतुष्टिकरण, संतुष्टिकरण। आज देश में जहां भी भाजपा सरकार है वहां हम संतुष्टिकरण के अभियान में लगे हैं। संतुष्टिकरण का रास्ता मेहनत वाला रास्ता होता है, उसमें पसीना बहाना पड़ता है। अगर बिजली मिलेगी तो सबको मिलेगी, तब लोग संतुष्ट होंगे। अगर नल से जल का अभियान चलेगा तो हर घर तक चलेगा, हर एक को पहुंचाने का प्रयास होगा। इसमें किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा, जाति नहीं, बिरादरी नहीं, काका भतीजा मामा कुछ नहीं। जब भेदभाव नहीं होगा तो समाज में संतुष्टि बढ़ेगी। इसलिए हम संतुष्टिकरण के रास्ते पर बढ़ रहे हैं। साथियों, हमने देखा है कि कैसे तुष्टीकरण वाली गंदी सोच ने कुछ राज्यों के बीच में लोगों के बीच खाई पैदा कर दी। हमने देखा है कि यूपी में हमारे पासी भाई बहन, कोरी भाई बहन, खटीक भाई बहन और धनुक जैसी तमाम हमारे छोटे भाई बहन राजनीति के शिकार हुए और विकास से वंचित रह गए। उधर हम बिहार में देखें, तो कोई दलित, कोई महादलित, और उसमें भी नई राजनीति और समाज को बांट दिया। इसकी वजह से एक वर्ग दूसरे वर्ग को आशंका से देखने लगा। कुछ जातियों पर विशेष ध्यान और कुछ जातियों की उपेक्षा। अगर हम दक्षिण भारत की तरफ देखें, वहां भी कभी कभी राजनेताओं ने ऐसे कई समाजों को बर्बाद करके रखा है, भेदभाव को बढ़ाया है। अब जैसे मैंने सुना है केरल में अड़ियन, काट्टुनायकन, कोचुवेलान, मालासार, तेन कुरुम्बन, जेनु कुरुम्बन, वेट्टा कुरुमन, मलय पंडारम, ये जातियों को विकास के रकम में पीछे छोड़ दिया गया। कुछ ही लोगों को मलाई मिलती गई। उसी तरफ अगर आप कर्नाटका में जाएंगे तो मलाई कुड़ी, पल्यान, शोलगा, विटोलिया, कोतवालिया, बारोडिया, उनकी भी उपेक्षा हुई। अगर हम तेलंगाना में जाएंगे, कुलिया, जातपू, चेचू, मन्नादोरा, हमारे तमिलनाडु में एरवलन, काडर, कोंडा कपूस, मलयवेड़न, पालयन, मुडुगर, इन सब को पीछे छोड़ दिया। कोई इनकी परवाह नहीं करता। अनुसूचित जाति की बात करें तो उनके साथ भी ऐसे ही किया गया। केरल में अयनवर, कुसा, वल्लुवन, नलकादाया, पनन, तमिलनाडु में बेरा, माली, बाविलन, नैदी, थोटी, वल्लोन, जग्गली, जम्बुबुलु, ऐसी अनेक जातियां हैं। क्या हाला करके रखा है उनका। मेरे पास लंबी लिस्ट है। तेलंगाना में बारीकी, बाबूरी, अखामला, मस्ती मातंगी, पमीड़ी जातियों को ये तुष्टिकरण की राजनीति ने उनको बर्बाद करके छोड़ा।
भाइयों बहनों, वोट बैंक की राजनीति में घुमंतू जनजातियों की कोई परवाह नहीं की गई। हमारे बंजारा भाई बहन, हमारे बालदिया लबाना, हमारे गाड़िया लोहार, हमारे गडोलिया, हमारे गडरिया, हमारे गायरी जैसे तमाम ये घुमंतू जातियों को सरकारी योजनाओं से वंचित रखा गया, उनके नसीब पर छोड़ गया। जब हम तुष्टिकरण के रास्ते पर जाते हैं तो समाज को बहुत बड़ा नुकसान होता है। साथियों, पिछले 9 वर्षों में हमने ऐसे छोटे छोटे हर परिवार की, समाज के छोटे छोटे तबके की सुध ली, जिनकी पहले किसी ने सुध नहीं ली थी। आप देखिए, पीएम स्वनिधि योजना के तहत रेड़ी पटरे ठेले फुटपाथ पर माल बेचते हैं, सब्जी बेचते हैं, ऐसे साथियों को पहली बार हमने बैंक में ले गए, बैंक के दरवाजे खोल दिए और उनसे बैंक से आसान कम ब्याज से पैसे दिलाने का काम किया। इसी प्रकार इस वर्ष के बजट में हम पीएम इस बार आने वाला है थोड़े दिन में, आपके पास भी कुछ सुझाव है तो मुझे भेजना। घोषणा की है हमने बजट में, पीएम विश्वकर्मा योजना लेकर के आए हैं और ये पीएम विश्वकर्मा योजना हमारे विश्वकर्मा साथी जो हाथ और औजार से काम करते हैं, जैसे हमारे लोहार, सोनार, कुम्हार, सुथार, मूर्तिकार, कारीगर, मिस्त्री, ऐसे सभी साथियों को इस योजना के तहत मदद मिलने वाली है। साथियों, सामाजिक न्याय के नाम पर वोट मांगने वालों ने गांव और गरीब के साथ सबसे अधिक अन्याय किया है। भाजपा सरकार ने हमारे बंजारा भाई बहन और घुमंतु समुदाय के लिए वेलफेयर बोर्ड गठित किया, ओबीसी कमीशन को संवैधानिक दर्जा देने का काम भी भाजपा ने किया। और ये भाजपा सरकार ही है जिसने पहली बार गरीब परिवारों को भी शिक्षा और सरकारी भर्तियों में आरक्षण का लाभ दिया।